इदुल फितर के अफसर पर सोलन स्थित जामा मस्जिद में इद की नमाज पड़ी गई इस तोरान सभी ने एक दूसरे को गले लगा कर इद की बधाई दी और मिठाईया बाती जामा मस्जिद सोलन के इमाम मुहम्मद यूनिस ने बताया कि इदुल फितर के अफसर पर मुस्लिम समुदाय की लोगों ने जामा मस्जिद में बड़ी संख्या में नमाज अधाकी और देश की सुख समरिधी के अलावा खुशादी की कामना की उन्होंने कहा कि गरीबों असायों की मदद के लिए समर्ख लोगों से मदद करने का आगरह किया गया राहतें दुनिया में तेरी बार बार आती रहें तेरे गुलिशन में हवाएं मुश्कबार आती रहें हो मुबारक, शब बरात, इदुल फितर, इदुल जुहा, ऐसी इदें जिन्दगी में बार बार आती रहें आज जाहमेची सोलन में, दो साल के COVID-19 के अरसे से निकलने के बाद, 2019 के बाद पहली बार, उममी तोर पर नमाद इद अता की गई इसमें शेहर के आजपास के दिहाद के गाउं के लोगों ने भारी इतादाद में शिरकत की, इस मौके पर हमने लोगों को गरीब लोगों के लिए मदद करने की अपील की, इसलामी तालिमात के मुताबिक परिगंबर इसलाम जनाब रसूल अल्लाह सुल लगों के इरिशादात के मुताबिक, उनके तालिमात के मुताबिक, आपके पड़ास में, आपके महले में, आपके गाउं में, आपके शेहर में, आपके कसे में, जो भी लोग रहते हैं, बिल लिएलालियाद मज़ों मिल्लत उसकी मदध करना, उसकी होसलावजाय करना और। उसको एद के दिवार में शामिल करना इतबात के एदेर पितर का ये बडा तकदा है। और इसके साथ ही साथ आपसी भायचारों को मजबूत बनाने के लिए, शिएर वाशों के लिए तमाम पर देश वाशों के लिए, समझध देश वाशों के लिए, शुमकामना एन ने दौाएं, ने खाहिशात और उनकी तरक्की और खुशाली की दुआएं की गई और देश की एकता और अखरणता के लिए दुआ मांगी गई देश की तरक्की और सलामती के लिए दुआ मांगी गई और जो हिंदो मुस्लिविसी की साई भाईचारा हमारे मुल्क में हजारों साल ते चला रहा है उसको म रिदय रोग निवारण केंद्र आपकी सेवा में 24 घंटे कारिरत है यहां होता है रिदय रोग संबंधित हर बिमारी का इलाज यहां रिदय रोग विशेशक्यों की टीम आपके रिदय का बेहितर इलाज एवं देखभाल करने को हमेशा तयार है यहां हिमकेर और आयुशमान कार्ड भी माने है इसके अलावा सरकारी करमचारियों को मिलने वाली सुवेधाएं भी यहां करमचारियों को प्रदान की जाती है रिदय संबंधी किसी भी अमर्जंसी के लिए कृप्या संपर्क करें शोने 1972-22-82 आपके रिदय की सुरक्षा हमारी प्रात्मिक्ता हमारा प अदूने औिज्वेधाएं रिदयों क Evans